नमः संस्कृत मित्राणि। तो मित्रों, आज हम बिहार बोर्ड की आठवीं कक्षा की संस्कृत का हम द्वितीय पाठ है, इसका जो है प्रश्नोत्तरी करेंगे। इससे इससे पूर्व के वीडियो में मैंने इसका जो है अध्ययन कर चुका हूँ, इसका अर्थ को बता दिया, पूरा अनुवाद व्याख्या कर दिए हैं और आज हम इसका प्रश्नोत्तरी करने जा रहे हैं। आप सभी जो है अपना कॉपी और कलम लेके बैठ जाएंगे और देखिए ये जो है संघे शक्ति, इसी का जो है प्रश्नोत्तरी करेंगे। वीडियो में बने रहेंगे, वीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो चलिए आज की कक्षा की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ देखिए अभ्यास है, पहले मौखिका का एक नंबर प्रश्न है, तो इसको हम बनाते हैं। निम्नलिखितानां शब्दानां उच्चारणम कुरुत, यानी निम्नलिखित शब्दों का हमें उच्चारण करना है सही सही तरीके से। यानी कि देखिए पहला जो है ये कृषि कर्मणा, इसको उच्चारण करेंगे कृषि कर्मणा। इसके बाद संपत्ति अर्जिता, समाश्रित्य, चिंतितस्तिष्ठति, शृण्वन्ति, दंड चतुष्टयम, ये हो गया दंड चतुष्टयम, इसको पढ़ेंगे अकैकस्मय, सर्वे अपि गृहे अवर्तन्त। तो ये हो गया पहला प्रश्न का सही उच्चारण। अब आगे है दूसरा प्रश्न है कि संघे शक्ति भवति, यानी कि एकता में बल होता है। इति विषयम आश्रित्य संस्कृत भाषायां द्वे वाक्य वदत, यानी इस विषय पर ही आधारित संस्कृत भाषा में दो वाक्य बोलना है। तो चलिए हम इसको बता देते हैं। तो दूसरा प्रश्न का उत्तर में आप ये ये भी लिख सकते हैं या कुछ और लिख सकते हैं। एकताम ऋते सफलताम न मिलती, दूसरा लिख लिख देंगे संघे शक्ति कलयुगे। इसके अलावा आप और कुछ भी लिख सकते हैं। इसका उत्तर में संस्कृत में लिखना था, इसलिए हमने ये दो लाइन को आपके लिए सरल लाइन लेके आया हूँ। और आगे चलिए इसका अगला प्रश्न को देख लेते हैं। अब आगे तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखितानां शब्दानां अर्थम वदत, यानी निम्नलिखित शब्दों के अर्थ को बताना है। तीसरा प्रश्न है, तथैव विपुलां कदापि एवमेव सततम एकदा कथमपि तदा किंच। इन सभी जो अर्थ शब्द दिया गया इन सभी का अर्थ बताना है हिंदी में। तो इसका सही उत्तर चलिए हम बता देते हैं सही अर्थ क्या होगा। तो अब तीसरा प्रश्न का सही उत्तर यहाँ से लिख देंगे। तथैव है, इसका अर्थ हो गया वैसे ही, विपुलाम का अर्थ हो गया बहुत, कदापि का अर्थ आप लिखेंगे कभी भी। इसके बाद है एवमेव है, इसका अर्थ हो जाएगा इसी प्रकार ही, सततम है, इसका अर्थ हो जाएगा सदैव, एकदा है, एकदा का अर्थ हो जाता है एक बार। इसके बाद है कथमपि, कथमपि का अर्थ हो गया कोई भी। इसके बाद है तदा, तदा का अर्थ हो गया तब। इसके बाद है किंच, किंच का अर्थ हो गया इसके बाद। तो इस प्रकार तीसरा प्रश्न का सही उत्तर आप वीडियो रोक कर लिख लें अथवा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे है चौथा प्रश्न है, ये लिखित यहाँ से शुरू हो जाता है। लिखित का प्रश्न, वाक्य निर्माणम कुरुत, यानी वाक्य का निर्माण करना है। तो पहला ये सभी शब्दों का प्रयोग करके वाक्य निर्माण करना है। जैसे पहला दिया गया पितरम है, ग्राम है, कृषिका है, इसके बाद है करोषि, एकदा, पिता, त्यक्त्वा। तो इन सभी शब्दों का प्रयोग करके हमें वाक्य निर्माण करना है संस्कृत में। तो आप चौथा प्रश्न का उत्तर यहाँ से लिखेंगे इस प्रकार, वाक्य निर्माण इस प्रकार करेंगे। पितरम है, इसमें आप सह पितरम प्रति अवदत, यानी वह पिता के प्रति बोलता है, बोला, वह पिता के प्रति बोला। ग्राम है, मम ग्राम रामपुर अस्ति, यानी मेरा गांव रामपुर है। कृषिका यानी कृषि, कृषिका कृषि कार्यम करोति, यानी किसान खेती का, खेती काम, खेती का काम करते हैं। इसके बाद है करोषि, तुम कार्यम न करोषि, तुम काम नहीं करते हो। इसके बाद एकदा, एकदा मोहन अत्र आगच्छत, तो हमें हलंत है यहाँ, एकदा मोहन अत्र आगच्छत, एक बार मोहन यहाँ आया। इसके बाद है पिता, पिता पुत्रेण सह वनम, वनम गच्छति, पिता पुत्रेण सह वनम गच्छति, यानी पिता पुत्र के साथ, पिता बेटे के, बेटा के साथ वन गया, वन जाता है, जंगल जाता है। इसके बाद है त्यक्त्वा, जना धनम त्यक्त्वा न सुखी भवेत, यानी लोग जो है धन को त्याग करके सुखी नहीं होता है, माने कि इस प्रकार हो गया। आप इसके अलावा आप कुछ और भी इस, इसमें लिख सकते हैं, कुछ भी अनुवाद आप बना सकते हैं अगर आप अनुवाद सीख जाते हैं तो। तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, हम अनुवाद भी आपको सिखा देंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे पांचवा प्रश्न, संधि विच्छेदम कुरुत, यानी संधि विच्छेद करना है। तथैव है, चिंतित, चिंतितस्तिष्ठति है, सर्वे अपि है, शो अपि, संपत्तिर्जिता। तो इन सभी का जो संधि विच्छेद करना है, चलिए हम करके बता देते हैं सही तरीके से। अगला प्रश्न का उत्तर, ये जो पांचवा प्रश्न है इसका उत्तर यहाँ से लिख देंगे। तथैव का तथा धन ईव हो जाएगा, तथा धन एव हो जाएगा, तथा धन एव। चिंतितस्तिष्ठति का लिखेंगे आप चिंतितः धन तिष्ठति, चिंतितः धन तिष्ठति। इसके बाद सर्वे अपि का आप लिखेंगे सर्वे धन अपि, शो अपि का लिखेंगे सह धन अपि, संपत्ति अर्जिता में लिखेंगे संपत्ति धन अर्जिता। तो इस प्रकार पांचवा प्रश्न का सही उत्तर आप लिख लेंगे। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे छठा प्रश्न है, मंजूषात शब्दम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत, यानी ये जो मंजू, मंजूषा यानी बॉक्स में दिए गए शब्दों को चुन करके खाली स्थान में सही शब्द को भरना है, कौन किसमें सही से भराएगा। तो ये जो खाली स्थान दिया गया है इसमें भरना है, कौन किसमें सही सही भराएगा। तो चलिए हम आपको सबका सही भर के बता देते हैं कौन किसमें सही उत्तर भराएगा। तो आप छठा प्रश्न का उत्तर में आप इस प्रकार भर लेंगे कि अस्ति गंगाया तीरे पुष्कलो नामको ग्राम, यानी गंगा के किनारे जो है पुष्कल नामक गांव था। तो यानी कि ये गंगाया यहाँ पे भरेंगे। दूसरा नंबर में कृषि का भर देंगे, तत्र बहुत धन संपन्न हरिहरो नाम कृषि का, यानी वहाँ जो है बहुत धन संपन्न, धन से संपन्न व्यक्ति हरिहर नाम का कृषक किसान रहता था।
ग्रामे यहाँ भर देंगे गौ नंबर में, ग्रामे तेन महती प्रतिष्ठा संप्राप्ता, यानी गांव में उसकी बहुत ही महान प्रतिष्ठा थी। इसके बाद तस्य चत्वारा पुत्रा अभवन, यानी उसके चार पुत्र थे, तो यहाँ चत्वारा भर देंगे। अंग नंबर में भरेंगे आप शृण्वन्ति, सर्वे अपि आलसा न शृण्वन्ति, यानी सभी आलसी जो थे वो नहीं सुनते थे। सहति श्रेयसी पुंसाम, यहाँ पे सहति भर देंगे च नंबर में। तो छह छह नंबर प्रश्न का आप उत्तर इस प्रकार सही सही भर लेंगे। अब चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे सातवां प्रश्न है, प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुत, यानी प्रकृति प्रत्यय विभागम कुरुत, यानी प्रकृति प्रत्यय बनाना है। दत्वा है, जाता है, समाश्रित्य है, आहूय है, आदिष्ट है, इन सभी शब्द जो दिया गया है इनको जो है प्र, प्रकृति प्रत्यय में विभक्त करना है। तो चलिए हम करके बता देते हैं कैसे होता है। तो सातवां प्रश्न का उत्तर आप इस प्रकार लिखेंगे। आपको जो है ये प्रकृति प्रत्यय देख के घबराना बिल्कुल भी नहीं है। चीज़ें अभी हालांकि बहुत अच्छी तरीके से समझ में नहीं आएंगी, हम व्याकरण जब पढ़ाएंगे आपको बहुत ही अच्छी तरीके से, से सबकी सारी चीज़ों को क्लियर हम करते जाएंगे, तब सारी चीज़ें समझ में आएगी। अभी हम जिस प्रकार बता रहे हैं उतना ही समझिए, काफ़ी है। दत्वा का ये दा धन कत्वा हो जाएगा। दा ये मूल धातु है। धातु क्या होता है, सभी चीज़ें हम व्याकरण का जब एपिसोड लाएंगे उसमें सब सारी चीज़ें हम समझ समझाएंगे बारीकी से। आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। संस्कृत हम बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोगों को फिर निःशुल्क सिखाएंगे, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे। इसके बाद है जाता, जाता का जन धन कत, देखिए इसमें भी रूढ़ चढ़ा है तो ये मूल धातु है, इसी कारण जन धन कत। इसके बाद समाश्रित्य शम धन आधन श्रिय धन ल्यप प्रत्यय होगा। इसके बाद आहूय आधन वे धन ल्यप प्रत्यय है। इसके बाद आदिष्ट आधन दिश धन कत प्रत्यय है। तो इस प्रकार आप सातवां प्रश्न का उत्तर लिख लेंगे, आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे आठवां प्रश्न है, अधोलिखितानां प्रश्नानाम उत्तरम पूर्ण वाक्येन लिखत, यानी निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर जो है पूर्ण वाक्य में लिखना है। तो क नंबर प्रश्न है, पुष्कल नामको ग्राम कुत्र अस्ति, यानी पुष्कल नामक गांव कहाँ है। तो इसका उत्तर हमने जब कहानी पढ़ाया था उस समय हिंदी करके आप लोगों को बता दिया था। तो कहाँ था, गंगा के तट पर था, गंगा के सुंदर तट पे था, तो सुंदर किनारे पे था। तो चलिए हम इसका उत्तर संस्कृत में ही पूर्ण वाक्य में बताना है, तो चलिए सभी काम करके बता देते हैं सही उत्तर। तो आठवां नंबर प्रश्न का सही उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे। सारे का उत्तर मैंने अच्छी तरीके से करा दिया हूँ। पुष्कल नाम को ग्राम कुत्र अस्ति, तो इसमें उत्तर में लिखेंगे पुष्कल नाम को ग्राम गंगाया तीरे अस्ति, यानी कि गंगा के किनारे है पुष्कल नामक गांव। इसके बाद ख नंबर प्रश्न है, कृषि कर्मणा केन प्रभुता संपत्ति अर्जिता, यानी कि कृषि कार्यों से खेती बाड़ी करके जो है संपत्ति को अर्जित किए थे कौन। तो यानी कि यहाँ देखिए कृषि कर्मणा हरिहरेण प्रभुता संपत्ति अर्जिता, यानी कृषि के खेती बाड़ी के कार्य से जो है हरिहर के द्वारा संपत्ति अर्जित किया गया था, संपत्ति कमाई गई थी। इसके बाद ग नंबर प्रश्न है, हरिहरस्य कति पुत्र आसन, यानी हरिहर नामक किसान के कितने पुत्र थे? तो इसका उत्तर में आप लिखेंगे उत्तरम में हरिहरस्य चत्वारः पुत्रा आसन, हरिहर के चार पुत्र थे, चार बेटे थे। घ नंबर प्रश्न है के अति अलसा आसन, के कौन यानी कि बहुत ही आलसी थे? तो उत्तर में लिखेंगे चत्वारो पुत्र अति अलस आसन, यानी कि उनके जो चार बेटे थे वे चारों बेटे बहुत ही आलसी थे। अब आगे है अंगवा नंबर प्रश्न है सर्वे पुत्रा सेवया कम आरोगम कृतवन्तः, यानी सभी पुत्र जो है सभी बेटे सेवा के द्वारा किसको रोग से मुक्त किया? तो सर्वे पुत्रा उत्तर में लिखेंगे सर्वे पुत्रा सेवया पितरम आरोगम कृतवन्तः, यानी सभी बेटे मिलकर सभी बेटे जो है सेवा के द्वारा पिता को रोग से मुक्त किए। तो इस प्रकार आप आठवां प्रश्न का सही उत्तर आप यहाँ से लिख देंगे। वीडियो रोककर लिख ले अथवा स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे नौवां प्रश्न है सुमेलनम कृत। सुमेलनम कृत यानी सही मिलान करना है, अ से ब, अ से आ में मिलाना है। तो यानी कि यहाँ देखिए दत्वा है, ये किस में मिलेगा? दत्वा को आप मिला देंगे दा धन कत्वा प्रत्यय, यानी एक का छह में मिला देंगे, क का छह में। इसके बाद है ग्रस्तः, ग्रस्तः का आप किस में मिलाएंगे? तो आप इसको मिलाएंगे ग्रस धन कत, इसमें एक नंबर में, ख का एक नंबर में। इसके बाद त्रोटयितुम, इसको आप मिला देंगे पाँच में, ग का पाँच में मिला देंगे त्रुट धन नीच धन तुमन में। इसके बाद है घ नंबर में है भंगतुम, भंगतुम को आप मिला देंगे भुंज धन तुमुन तीन में, घ का तीन में। अंगो है मिलित्वा, मिलित्वा का मिल धन कत्वा प्रत्यय चार में मिला देंगे। इसके बाद आदिष्ट, आदिष्ट को आप मिला देंगे दो में, आ धन दिश धन कत। तो इस प्रकार आप नौवां प्रश्न को मिलान, नौवां प्रश्न का मिलान कर लेंगे आप। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे दसवां प्रश्न है उदाहरणानुसारम अव्यय पदानि चिनुत। इन उदाहरण के अनुसार जो है अव्यय पद का चयन करना है। सः अद्य पाटलिपुत्रम गच्छति, इसमें देखिए अद्य जो दिया गया है ये क्या है? ये अव्यय पद है। अद्य का अर्थ हो जाता है आज। तो अव्यय पद क्या होता है ये सब सारी चीजें हम व्याकरण में बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ाएंगे। अव्यय पद कौन कौन सा है, क्या है, नहीं है, सारी चीजें पढ़ाएंगे जब हम व्याकरण का एपिसोड लेके आएंगे। फिलहाल चैनल पे आप जुड़ जाएंगे। और चलिए अब इन सभी में कौन कौन सा अव्यय है सभी को देख लेते हैं। क नंबर है त्वम अत्र किम करोषि, यानी कि तुम, इसका हिंदी अर्थ हो गया तुम यहाँ क्या करते हो। तो इसमें जो अव्यय पद हो जाएगा इसमें क्या हो जाएगा? अत्र हो जाएगा, अत्र। इसके बाद ख नंबर है सः कदा गृहम गमिष्यति, तो इसमें कदा हो जाएगा यानी वह कब घर जा जाएगा। इसके बाद शीला करीना व चित्रम द्रक्ष्यति, शीला और शीला और करीना, शीला या करीना चित्र देखती है। इसके बाद है चित्र देख, चित्र देखेगी।
इसके बाद है असत्यम मा वद, यानी झूठ मत बोलो। इसके बाद अगला है शकीलेन शाकम सह अगच्छत, यानी कि शकील के साथ वह वह गया वह गया। इसके बाद यहाँ साकम साकम हो जाएगा इसमें अव्यय पद। तो अब दसवां प्रश्न में उत्तर इस प्रकार लिखेंगे, अत्र लिखेंगे, कदा लिखेंगे, वा लिखेंगे, माँ लिखेंगे, शाकम लिखेंगे। तो दसवां प्रश्न का उत्तर यहाँ हो गया। अब चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे ग्यारहवां प्रश्न, अधोलिखितानां निर्देशानुसारम रूपाणि लिखत, यानी निम्नलिखित निम्नलिखित जो रूपों को जो है निर्देश के अनुसार लिखना है, किसमें कौन सी विभक्ति है। जैसे कि किसमें, जैसे कि निर्देश जैसे दिया गया है, जैसे मातृ द्वितीय एक वचन मातृ का लिखना है तो मात्रम हो जाएगा। उसी प्रकार पुत्र का सप्तमी एक वचन रूप लिखना है। इसके बाद फल का है षष्ठी बहुवचन रूप लिखना है। इसके बाद नदी का चतुर्थी द्विवचनी रूप लिखना है। तो सभी का जो है शब्द रूप चलता है, पुत्र का, फल का, नदी का, सभी का शब्द रूप चलता है, उसी का रूप को बताया गया है कौन सा लिखना है। तो ये ग्यारह नंबर प्रश्न का उत्तर यहाँ से लिख देंगे आप। पुत्र का जो है हमें कहा गया था सप्तमी एक वचन लिखना तो पुत्रे हो जाएगा। इसके बाद फल का कहा गया था षष्ठी बहुवचन लिखने तो फलानाम होगा। इसके बाद नदी का कहा गया था चतुर्थी द्विवचन लिखने के लिए तो नदी भ्याम हो जाएगा। इसके बाद लता शब्द रूप का कहा गया था सप्तमी बहुवचन लिखने के लिए तो लताशु हो जाएगा। इसके बाद युष्मद शब्द रूप का कहा गया था पंचमी द्विवचन रूप लिखने के लिए तो युवाभ्याम हो जाएगा। तो इस प्रकार आप ग्यारहवां प्रश्न का सही उत्तर को आप लिख लेंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अब आगे है बारहवां प्रश्न, अधोलिखित वाक्यानि घटना क्रमानुसारम लिखत, यानी निम्नलिखित जितने भी वाक्य दिए गए हैं घटना के अनुसार लिखना है। हमने आपको कहानी में पढ़ा दिया है कौन घटना कब पीछे आगे हुआ है, तो कहानी से ही समझ में आ जाती है सारी घटनाएं। जैसे दिया गया तत्र हरिहरो नाम कृषिकः वर्तते, यानी कि वहाँ हरिहर नाम का किसान रहते थे। एकदा हरिहर रोगग्रस्त अभवत, यानी एक बार हरिहर जो है बीमारी से पीड़ित हो गए। गंगाया तीरे पुष्कल नाम को ग्राम अस्ति, गंगा के किनारे पुष्कल नामक गांव है। तो इस प्रकार सभी जो है इसमें क्या हो गया, उलट पुलट हो गया है। तो इसको सही तरीके से हमको सही क्रम में लिखना है, पहले कौन सा घटना हुआ था। तो इसमें जो है क्या होगा, तो कौन इसको आप क्या करेंगे, पहले आप कॉपी में आप इसको पूरा को लिख देंगे, इसके बाद उत्तर में जो है आप लिखेंगे जिस प्रकार हम क्रम आपको करके देंगे, सही क्रम से आपको लिखना है। तो आप बारहवां प्रश्न का उत्तर आप इस प्रकार करके लिखेंगे, ये सही क्रम में दिया गया है, जो नीचे ऊपर उलट पुलट हो गया, आप देखेंगे किताब में मिलाएंगे तो इसमें जो है उलट पुलट किए हैं, यानी कि ये सही घटनाक्रम हो गया। गंगा या तीरे पुष्कल नाम को ग्राम अस्ति, गंगा के किनारे पुष्कल नामक गांव है, ये पहले घटना हुआ था, इसके बाद हुआ था। तत्र हरिहरो नाम कृषिका वर्तते, यानी वहाँ हरिहर नाम का किसान रहते थे। इसके बाद हरिहरस्य चत्वारः पुत्रा आसन, हरिहर के चार पुत्र थे। सर्वे पुत्र अतीव आलसा आसन, सभी पुत्र बहुत ही आलसी थे। एकदा हरिहर रोगग्रस्त अभवत, यानी एक बार हरिहर जो है बीमारी से पीड़ित थे हुए। इसके बाद हरिहर पुत्रान आहूय अवदत, यानी कि हरिहर जो है पुत्रों पुत्रों से पुत्रों को बुलाकर कहते हैं, सर्वे पुत्रा दुष्ट विचारण और त्यजत त्यजन, यानी सभी पुत्र जो है अपने दुष्ट विचारों को त्यागे। तो इस प्रकार ये सही घटनाक्रम है। बारहवां प्रश्न का सही उत्तर लिख लेंगे। अब चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। अब अगला जो प्रश्न है ये इस पाठ की जो आखिरी आखिरी प्रश्न है, तो ये है मंजूषाया उचितानि पदानि योजयित्वा वाक्य निर्माणम कुरुत, यानी कि इस जो ये जो दिया गया है मंजूषा यानी बॉक्स में ये शब्द को इसके साथ इसके साथ जोड़ करके सही वाक्य निर्माण करना है। यानी सह गृहम, यानी सब के साथ गृहम तो लगेगा ही, जैसे वयम गृहम, ते गृहम, वहम गृहम, त्वम गृहम, सह गृहम, सह गृहम गच्छामि होगा कि सह गृहम गच्छता होगा कि सह गृहम गच्छति होगा, तो कैसे कैसे होगा। तो चलिए हम सभी को उत्तर जो है हम सही तरीके से करके सही क्रम में हम आपको बता देते हैं। हालांकि आपको ये चीज़ें अभी समझ में नहीं आएगी, हम व्याकरण का एपिसोड लाएंगे उसमें समझ में आ जाएगी सारी चीज़ें। चलिए इसका उत्तर देख लेते हैं तब तक। तो आप तेरह नंबर प्रश्न का उत्तर आप यहाँ से इस प्रकार लिखेंगे। उत्तर में सह गृहम गच्छति होगा, सह के साथ गच्छति ही हमेशा होगा। सह गृहम गच्छति, त्वम गृहम गच्छसि होगा, यानी कि वह घर जाता है। त्वम गृहम गच्छसि, तुम घर जाते हो। अहम गृहम गच्छामि, मैं घर जाता हूँ। ते गृहम गच्छन्ति, यानी कि वे लोग घर जाते हैं। वयम गृहम गच्छामः, हम लोग घर जाते हैं। यूयम यूयम वो गृहम गच्छाथ, यानी कि तुम लोग घर जाते हो। इसके बाद तौ गृहम गच्छत, तौ गृहम गच्छत, तुम दोनों घर जाते हो। इसके बाद तौ गृहम गच्छत, वे दोनों घर जाता है, वे वे दोनों घर जाते हैं। इसके बाद है आवाम गृहम गच्छाव, यानी हम दोनों घर जाते हैं। तो इस प्रकार आप तेरहवां प्रश्न का सही उत्तर को लिख लेंगे। आशा करते हैं कि ये जो एपिसोड है आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी, क्योंकि हमने आपको बहुत अच्छी तरीके से समझाने का प्रयास किया हम किए हैं। और जहाँ कहीं भी आपको परेशानी हो संस्कृत में किसी भी चीज़ों से, तो आप हमको कमेंट में बताएंगे, हम उसके लिए वीडियो लेके आएंगे। और आप फिलहाल के लिए जो है आप वीडियो को लाइक कर देंगे और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। हम व्याकरण आपको बहुत ही अच्छी तरीके से सिखाएंगे, निःशुल्क सिखाएंगे, हम उसका कोई शुल्क नहीं लगेगा। इसीलिए आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए। संस्कृत की तैयारी हम बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोगों का करवा देंगे। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद, नमः संस्कृताय।